राधे राधे, भगवान की कृपा से आप सब अच्छे होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि हम अपने घर में रख रखाव में कौन सी ऐसी गलतियाँ कर देते हैं जिससे कि हमारे घर से बीमारी, लड़ाई झगड़े नहीं जाते और धन का आगमन भी नहीं होता। इसलिए हमें हमेशा इन बातों का ध्यान रखना चाहिए और कभी भी अपने घर के रख रखाव में कोई भी लापरवाही नहीं बरतनी चाहिए। पहली बात तो ये है कि हमें कभी भी अपने बेड के गद्दों के नीचे खाली थैलियाँ, कैरी बैग्स और जो डॉक्टर दवाई के लिए पर्चियाँ लिख के देते हैं और जो हमारे घर के हिसाब किताब की कोई डायरी या स्लिप्स होती हैं, वो कभी भी अपने बेड के गद्दों के नीचे नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि ये जो कैरी बैग्स होते हैं ये मार्केट में कहाँ-कहाँ से घूम के आते हैं और इनमें बहुत ही नेगेटिविटी होती है। जब हम इन्हें अपने बेड के गद्दों के नीचे रखते हैं उससे ये फिर नेगेटिविटी फैलती है और हमें, हम अप, सारी नेगेटिविटी को अपने साथ-साथ ही रखते हैं, जिससे कि पति पत्नी में भी झगड़े होते हैं, बच्चे भी कहना नहीं मानते और बच्चों के बेड के गद्दों के नीचे भी कभी नहीं ये फालतू की चीज़ें रखनी चाहिए। मतलब ये है कि जो बेड के गद्दे हैं वो नीचे से बिल्कुल क्लीन होने चाहिए और बेड पे कोई भी ऐसी खाली थैलियाँ, कैरी बैग्स और हिसाब किताब, दवाई की पर्चियाँ गद्दों के नीचे नहीं रखनी चाहिए। इससे घर में लड़ाई झगड़े होते हैं, पति पत्नी में दरारें आती हैं और घर का माहौल ख़राब हो जाता है और बच्चों की पढ़ाई में भी रुकावटें आती हैं। बच्चों का मन भी इसी नेगेटिविटी की वजह से पढ़ाई में नहीं लगता। और दूसरी बात है कि हमें कभी भी अपनी खाने वाले चीज़ों के डिब्बों के साथ दवाइयाँ नहीं रखनी चाहिए, ना ही दवाइयाँ किचन में रखनी चाहिए, क्योंकि किचन में माँ अन्नपूर्णा का वास होता है और वो हमेशा ही किचन में अपना आशीर्वाद बनाए रखती है। और जब दवाइयाँ रखी होती हैं तो उसमें भी आशीर्वाद होता है, जिससे कि वो फिर बीमारियाँ बढ़ती हैं, क्योंकि खाने पीने की वस्तुओं के साथ जब दवाइयाँ रखी रहेंगी तो वो हमारे खाने में ही शामिल हो जाएंगी। इसलिए किचन में कभी भी दवाइयाँ नहीं रखनी चाहिए। कई लोगों ने अपने लिविंग रूम में बिस्किट वगैरह के डिब्बे रखे होते हैं, उसके साथ ही दवाइयों वाले ऑर्गेनाइज़र या डिब्बे वगैरह रखे होते हैं, जिससे कि उन दवाइयों का जो नेगेटिविटी है वो हमारे खाने वाली चीज़ों में भी चली जाती है, जिससे कि उनका प्रयोग, दवाइयों का प्रयोग हमारी ज़िंदगी में बढ़ता है। इसलिए कभी भी खाने वाली चीज़ों के साथ दवाइयाँ नहीं रखनी चाहिए, इन्हें कभी भी सामने भी नहीं रखना चाहिए, इन्हें इनकी कोई अलग ही जगह होनी चाहिए जहाँ पे दवाइयाँ रखी हों। अगर ये सामने रखेंगे तो फिर ये बढ़ती हैं, हमारे जीवन में इनका जो प्रभाव है वो बढ़ता है और हमारे जीवन में इनका प्रयोग ज़्यादा होता है। तीसरी बात है कि हमें कभी भी जो घर का कूड़ा है वो घर में चार चार पाँच पाँच दिन नहीं रखना चाहिए। जैसे कि कई बार कूड़ा उठाने वाले नहीं आते, तो अगर वो पाँच दिन नहीं आते तो पाँच दिन ही कूड़ा घर में रखा रहता है। इसी बीच हम पूजा पाठ भी करते हैं, जिससे कि इसका फिर प्रभाव घर में अच्छा नहीं होता। इसलिए अगर कोई कूड़ा लेने वाला नहीं आता बाय चांस, तो हमें फिर वो कहीं बाहर जाकर रख आना चाहिए, जहाँ से कि वो सफाई वाले कर्मचारी उठा के ले जा सकें। चार चार पाँच पाँच दिन तक कूड़ा कभी भी घर में नहीं रखना चाहिए, इससे नेगेटिविटी बढ़ती है और हमारी पूजा पाठ का भी फिर हमारी ज़िंदगी में कोई भी शुभ असर नहीं होता। और सारे घर में जो बदबू फैलती है उससे माँ लक्ष्मी का कभी भी आगमन घर में नहीं होता, क्योंकि माँ लक्ष्मी को सफाई और खुशबू पसंद है। इसलिए हमें इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रखना चाहिए और अपने जीवन में जो अपनी वस्तुओं का रख रखाव है वो सही ढंग से करना चाहिए, ताकि हमारे घर में लड़ाई झगड़े ना हो, नेगेटिविटी दूर रहे और माँ लक्ष्मी और माँ अन्नपूर्णा का आशीर्वाद हमारे घर में बना रहे। जय माता दी।